भारत सरकार की नीतियों के खिलाब कई करमचारी संगठनों ने 28 मार्च और 29 मार्च को भारत बंद का एलान किया था केंद्री ट्रेड यूनियनों के संयुक्त मंच और अलगलग सेक्टर्स की यूनियनों द्वारा देश भर में दो दिवसी और हर्ताल का एलान किया था पहले दिन परवहन से लेकर बैंक तक सेवायान सिक रूप से प्रवावित थी इस बंद के पहले दिन केरल में सभी सरकारी कार्याले बंद रहे और हर्ताल का व्यापक असर देखने को मिला हर्ताल के दूसरे दिन भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला के इन सरकार की नीतियों के खिलाप हजार अस्रमिकों को दो दुन की राष्ट व्यापी हर्ताल के पहले दिन फशिम बंगाल, केरल और तमिलनाडू जैसे राज्यों में सौम्मारकूर सार्वजनिक छेत के कई बैंकों में कामकाज के प्रवावित होने के साथ सार्वजनिक परिवहन सेवाएं ठप पड़ गई एक दर्जन ट्रेड यूनियों द्वारा बलाई गई हर्ताल से हालाग स्वाश सेवा, बिजली और इनन आपूती जैसी आवश्यक सेवाओं पर असर नहीं पड़ा सरकारी कार्यालेओं समेट सिक्षन संस्तानों में इसका असर न के बरावर रहा स्रमिकों ने कई जगों पर ब्रोद प्रदर्शन भी किया और यूनियोनों ने दावा किया कि जारखन 36 गड़ और मत्रदेश जैसे कुला खनन छेत्रों में आंदोलन का असर पड़ा है